हेलो स्टूडेंट्स, प्रिंस सर के इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। OBC आरक्षण की आज की सुनवाई में क्या हुआ इसे जानने के लिए आप सभी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, तो लीजिए आपको बताएंगे इस पॉडकास्ट में कि OBC आरक्षण की सुनवाई में आज फिर वही हुआ जो नहीं होना चाहिए था और ऐसा क्यों हुआ इसकी भी चर्चा करेंगे। आने वाली सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए आपको Elite Studies Indore Prince sir की कक्षाएं, ऑनलाइन कक्षाएं, video lectures, notes, test series इत्यादि प्राप्त करने के लिए 9685570712 पर हमें व्हाट्सएप करना है। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ आपकी हमसे बात हो जाएगी और साथ ही साथ हमारे सोशल मीडिया के जो भी प्लेटफॉर्म्स हैं डिस्क्रिप्शन में जाइए, उनको ज्वाइन कर लीजिए ताकि हमारे द्वारा शेयर की जाने वाली एग्ज़ाम से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट जानकारी आपको मिलती रहे और आप स्वयं ये ऑब्ज़र्व करते रहें कि किस तरह से Elite Studies Indore Prince sir के मार्गदर्शन में जो अभ्यर्थी हैं वो सफलता को प्राप्त कर रहे हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो OBC आरक्षण की बात करें उससे पहले एक पॉजिटिव न्यूज़ देख लेते हैं, फिर बात करेंगे कि आज आखिर हुआ क्या। तो ये देख लीजिए, इसमें ढाई साल से खाली पदों को भरने की कवायद शुरू हो गई है। बावन हज़ार इसमें दिखा रहा है। देखिए क्या होता है कि जब भी कोई भर्तियां प्रस्तावित की जाती हैं, उनका प्रस्ताव लाया जाता है, तो उस पर जो फाइनल मंजूरी होती है वो कैबिनेट ही उसको देती है। तो फ़िलहाल ये जो डेटा आप देख रहे हैं, बावन हज़ार नियुक्तियों पर ग्यारह मंत्रियों की कमेटी फैसला लेगी। तो आपको बता दें कि ये जो आपकी कमेटी है यही फाइनल करती है कि जो प्रस्ताव भेजा गया है विभिन्न विभागों द्वारा उसमें से कितने पदों पर भर्तियां कब निकाली जाएंगी। तो फ़िलहाल ये देख लीजिए आप, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि भर्तियां होंगी नहीं होंगी, निकलेंगी नहीं निकलेंगी, हाँ ये ज़रूर है कि आरक्षण और अन्य जो आपके इश्यूज़ हैं उनकी वजह से भर्तियां लेट हो रही हैं, लेकिन आप सभी को ये मैं क्लियर कर दूं कि भर्तियां जैसे ही कैलेंडर इनका नया बनेगा, चाहे व्यापम हो चाहे MPPSC का हो, आपको ये तय करना मुश्किल हो जाएगा कि मैं किसकी तैयारी करूं किसकी छोड़ूं। इसलिए आपको अभी से मैं यह कह रहा हूं कि अगर अभी भी आप ये सोच रहे हैं कि भर्तियां नहीं आएंगी, नहीं होंगी, तो आपको इस मैसेज को देखना चाहिए और सोचना चाहिए कि अगर आपकी तैयारी अच्छी नहीं चल रही है, कुछ कमी है, तो उसको कैसे पूरा किया जाए। हमने अपना नंबर बता दिया है, 96855 70712, ये हमारा नंबर है। इस पर आप हमें व्हाट्सएप करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब बात करते हैं OBC आरक्षण की।
तो देखिए, कल जब सुनवाई हुई तब आपने देखा होगा कि वकीलों के द्वारा बार बार ईडब्ल्यूएस आरक्षण को एक मुद्दा बनाकर क्या किया जा रहा था, सुनवाई को टालने की कोशिश की जा रही थी या डेट को बढ़वाने की कोशिश की जा रही थी। तर्क यह था कि जब तक जो है माननीय न्यायालय का ईडब्ल्यूएस पर जो संविधान पीठ बैठी है उसका फैसला नहीं आ जाता तब तक जो है ये OBC आरक्षण का फैसला नहीं देना चाहिए, क्योंकि इसमें भी 50% जो आरक्षण की सीमा है उसको क्या है ब्रीच कर दिया जाता है, यानी कि उसके पार निकल जाता है। हालांकि जो हमारे जज साहब थे उन्होंने इसको कंसीडर नहीं किया और आज भी सुनवाई रखी, लेकिन आज एक अलग ही जो है चीज़ लेकर आ गए और उन्होंने कुछ ऐसी याचिकाएं जो कि स्थिति जिन पर स्पष्ट नहीं थी उनका उल्लेख किया। कुछ एसएलपी थी, कुछ डब्ल्यूपी थी, उन्होंने कहा कि इनको देख लिया जाए, सुन लिया जाए, इस तरह का कुछ वहाँ पर डिस्कशन चल रहा था। तो उसके बाद लगातार जो आपने देखा होगा कि हमारे जो वकील थे, अब कौन थे वो आप जानते ही हैं, किस पक्ष से थे वो भी आप जानते हैं। कुल मिला के ये है कि ढाई साल बीत जाने के बाद भी सरकार को तर्क रखने के लिए अभी भी समय चाहिए, वकीलों के पास अभी भी कहना चाहिए गुंजाइश बची हुई है, वकील लगातार इस सुनवाई को बढ़वाना चाहते हैं और माननीय न्यायालय भी इनको डांटने, फटकारने या इनको थोड़ा सा आईना दिखाने की बजाय इनकी बात को मान लेते हैं और सुनवाई बढ़ा देते हैं। तो ये चल रहा है फ़िलहाल, और अगर इसी तरह से जो न्याय है वो होता रहा तो फिर वह दिन दूर नहीं है जब लोग न्याय व्यवस्था से किनारा करने लग जाएंगे और यही सोचेंगे कि फ़ैसला तो जाने कब तक आएगा, सालों बाद आएगा। तो फ़िलहाल ऐसा ही दिख रहा है। आप सभी को यही कहूँगा कि तैयारी आपको अपनी छोड़नी नहीं है। ये कितना भी लेट कर लें, कितना भी समय मांग लें, कुछ भी कर लें, लेकिन ये नौकरियां निकालने से बच नहीं सकते और इनको नौकरियां निकालनी ही पड़ेंगी। मैंने आपसे बार बार कहा कि आने वाले समय में जैसे ही मुझे थोड़ा सा मैं समय निकाल कर आपको हर एक भर्ती पर, चाहे वो व्यापम की हो, चाहे वो MPPSC की हो, पर्टिकुलर हर एक भर्ती पर किस तरह से आपको तैयारी करना है, कितना समय मिलेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, वो सब आपको बता दूंगा। फ़िलहाल अभी आपके पास बहुत समय है, आप अच्छे से तैयारी करिए। हर बच्चा जिसका प्रीलिम्स एग्ज़ाम अभी आपने दिया है 2021 वाला, वो मुख्य परीक्षा के हिसाब से ही तैयारी करिए। मेंस और प्री का कॉमन सिलेबस पढ़िए, ये मैं 100 बार कह चुका हूँ। इसके अलावा बाकी के एग्जाम्स भी अगर आपको टारगेट करना है तो कॉमन सिलेबस आपको पता ही है, सामान्य ज्ञान है, इतिहास, भूगोल, विज्ञान, अर्थव्यवस्था, तो इस तरह के सब्जेक्ट्स आप दूसरे, कुल मिलाकर ये है कि जो भी एग्ज़ाम आपको टारगेट करना है, पटवारी, MPSI, जो भी, उनका सिलेबस निकाल लीजिए और उनमें से देखिए कि क्या चीज़ कॉमन है, क्या MPPSC के सब्जेक्ट से मेल खा रही है, और इसी तरह से अपनी जो रणनीति है <clears throat> तैयारी से संबंधित, वो आप क्या है उसको जारी रखिए। मैं आपके लिए, आप सभी अभ्यर्थियों के लिए एक एक पॉडकास्ट हर एक भर्ती पर ज़रूर लेके आऊँगा। चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन पर क्लिक करना, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए और अपने इस चैनल को बड़ा करिए, क्योंकि अभी ये चैनल बहुत छोटा है। अपने दोस्तों मित्रों के साथ शेयर करिए, उनको भी बताइए और व्यापम के अभ्यर्थियों को भी बताइए कि प्रिंस सर की कक्षाएं शुरू हो चुकी हैं। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। धन्यवाद।